हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप सब। आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel way to right में। दोस्तों, इस Video में जो आपके कमेंट आए थे, जो आप पूछना चाहते थे कि मेरे इतने मार्क्स है कि एडमिशन हो जाएगा, ठीक है, या फिर आपके जो भी क्वेश्चन थे जो आपने कमेंट में किए थे, उन सब का रिप्लाई मैं इस Video में दूंगा, ठीक है। अगर आप इस चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, अगर आपको जानकारी अच्छी लगे तो Video को लाइक कर दे, अगर आप कुछ जानना चाहते हैं तो कमेंट कर सकते हैं, उसका रिप्लाई मैं दूंगा, ठीक है। और आप CITS counselling process के रिगार्डिंग अगर जानना चाहते हैं कि कैसे कैसे क्या प्रोसेस होगा, तो उसके ऊपर मैंने एक Video बनाई है, उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उसको देख सकते हैं। और हाँ, अगर आप अभी तक Telegram group से नहीं जुड़े हैं तो उससे भी जुड़ जाए, उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, ठीक है। अब जो आपके कमेंट आए थे वो देखते हैं, फिर मैं उनका एक एक करके रिप्लाई देता हूँ, ठीक है दोस्तों। तो बढ़ते हैं Video में। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर पहला कमेंट था राधे का, मेरे छप्पन नंबर है फीटर में, हो सक हो सकता है ई डब्ल्यू एस से हूँ, कोई nsti में। तो मैं बताना चाहूँगा, अगर आपके छप्पन नंबर है, E E W S category से आप है, आपका एडमिशन आराम से हो जाएगा, ठीक है। ले इस बात का ध्यान रखना, आपको nsti आराम से मिल जाएगा। फर्स्ट, जहाँ तक उम्मीद है फर्स्ट काउंसलिंग में ही आपको मिल जाएगा nsti। Sir, provisional admission के लिए मेरे घर के पास वुमेन nsti है, वहाँ जा सकते हैं क्या? बिल्कुल हाँ। आपको जो जब आप काउंसलिंग कर लोगे, आप उसके बाद प्रोविजनल एडमिशन लोगे तो आपको nearest N S T I, nearest N S T I यानी आपको itot नहीं जा सकते। अगर nsti है, चाहे वो वुमेन का हो या फिर दूसरा हो, आप करा सकते हो, nsti होना चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है। अब बात करते हैं नेक्स्ट। दीपिका ने लिखा है, सर मेरे सी एस सी में इकतालीस है, मुझे nsti Mumbai मिल सकता है क्या? तो अगर मैं दीपिका का इस कमेंट का रिप्लाई करूँ कि मुझे nsti Mumbai मिल सकता है, देखिए दोस्तों, अगर आपके नंबर अगर बहुत ही ज़्यादा हाई है, मान लेते हैं आपके सत्तर नंबर है या साठ नंबर है, तो मे बी आपको जो आप nsti चाहते हैं वो मिल जाए, ठीक है। अगर आपके मार्क्स कम है तो आपको nsti Mumbai नहीं भी मिल सकता, आपको दूसरा nsti मिल जाएगा, ठीक है। तो अगर आपके मार्क्स कम है, पचास से नीचे है, तो आप ये माइंडसेट मत रखें कि मुझे वही कॉलेज चाहिए, ठीक है। आपको जोन सा भी nsti मिले एडमिशन ले लीजिए, सब जगह अच्छी पढ़ाई होती है और लैंग्वेज की कोई प्रॉब्लम किसी भी nsti में नहीं होती, ठीक है। भले आप चेन्नई चले जाओ, केरल चले जाओ, हैदराबाद चले जाओ, कहीं पे कोई प्रॉब्लम नहीं होती लैंग्वेज रिगार्डिंग, ठीक है। अब नेक्स्ट पे बढ़ते हैं। सर कॉस्मेटोलॉजी में उनसठ नंबर है, जनरल एडमिशन के लिए कौन से स्टेट भरूं, please guide me sir, and counselling के आगे का प्रोसेस कब स्टार्ट होगा। तो ये भारती ने, भारती मित्तल ने कमेंट किया था। तो मैं इनको बता दूं कि ऐसा माइंड सेट मत रखिए कि वो ही स्टेट डालना है। आपके 59 नंबर है, आप सबसे पहले दिमाग में सेट कर ले कि मेरा मनपसंद कॉलेज ये है, मैं इसमें एडमिशन चाहती हूँ, चाहता हूँ। तो आप सबसे पहले उस चॉइस को फिल कीजिए, उसके बाद आप अदर कॉलेज डालिए नीचे, ठीक है। और ऐसा भी मत डालना सभी पसंद के डाल दे और आपकी रैंकिंग अच्छी शो नहीं कर रही है, तो सारी चीज़ें देख के जब बाकी के चार कॉलेज तब डालने हैं, ठीक है। और काउंसलिंग की अभी कोई अपडेट नहीं आई है, जैसे ही आएगी आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। अब यहाँ पर देखिए अड़तालीस ओबीसी ट्रैक्टर मैकेनिक मिल सकता है क्या, एक ही कॉलेज लुधियाना। शिवम गुज्जर का मैसेज आया, इसका मैंने हालांकि रिप्लाई पहले ही कर दिया था कि देखो मिल सकता है आपको, ऐसी बात नहीं कि मिलेगा नहीं, लेकिन कंफर्म नहीं है कि वो nsti लुधियाना ही मिले, ठीक है। लेकिन शायद जो ये ट्रैक्टर मैकेनिक ट्रेड है शायद nsti लुधियाना में ही है, और जगह ये है भी नहीं। तो मे बी अगर आपके हो सकता है 48 पे तो हो जाएगा जहाँ तक उम्मीद है, ठीक है। अब बात करते हैं, रतन सिंह ने मैसेज ये कमेंट किया था, सर itot में एससी वालों को स्कॉलरशिप मिलती है क्या? तो मैं बता दूं, आप itot में पढ़ते हो या nsti में, ठीक है, आप किसी भी कैटेगरी कैंडिडेट हो, कहीं पे भी स्कॉलरशिप नहीं मिलती, ठीक है। अब ये नेक्स्ट कमेंट है, सर मेरे 60 नंबर एमएमवी जनरल से हूँ, कानपुर मिल जाएगा क्या? कानपुर कंफर्म नहीं बोल सकते कि आपको कानपुर ही मिल जाएगा, ऐसा भी हो सकता है कि आपको दूसरे नेक्स्ट टाइम मिल जाए, उसके बाद आप ट्रांसफ़र के लिए अप्लाई कर सकते हैं, मे बी आपको कानपुर मिल जाए, ठीक है। अब आगे ये नेक्स्ट कमेंट था, सेकंड काउंसलिंग की भी फीस लगेगी क्या? क्या पाँच मैक्सिमम कॉलेज ही लोग होते हैं? तो मैं आपको बता दूं, काउंसलिंग की फ़ीस एक बार ही लगेगी, ठीक है। जब आप फर्स्ट उसमें फर्स्ट फेज में पार्टिसिपेट करोगे तो जब आप काउंसलिंग फ़ीस जमा कर दोगे, अगर किसी कारण आपका एडमिशन नहीं होता तो सेकंड फेज में आपको फ़ीस जमा करने की आवश्यकता नहीं है, उसी से आपकी काउंसलिंग होगी, ठीक है। और हाँ, पाँच मैक्सिमम कॉलेज ही लोग कर सकते हैं, इससे ज़्यादा लोग भी नहीं कर सकते, ठीक है। अब यहाँ पर ये आया है comment, government itot CITS college में एडमिशन हो सकता है क्या? तैंतालीस नंबर है इलेक्ट्रीशियन से, क्या काउंसलिंग कराना होगा या डायरेक्ट कॉलेज से एडमिशन हो रहा है? Please reply. तो मैं आपको बता दूं, देखिए डायरेक्ट एडमिशन कहीं पे भी नहीं होगा, काउंसलिंग के थ्रू ही एडमिशन होगा, भले ही आप itot में लो या फिर nsti में लो, ठीक है।
ये नेक्स्ट कमेंट है नितेश का, सर मेरा फिटर ट्रेड में अड़तीस नंबर आया है, कैटेगरी ओबीसी है, हैदराबाद nsti कॉलेज मिल जाएगा क्या? देखिए मैं आपको पहले ही बता दूं, मैंने इससे पहले भी रिप्लाई कर दिया, हालांकि आप अगर आपके मार्क्स कम हैं तो आपका टारगेट होना चाहिए कि मुझे nsti मिल जाए, भले कोई सब मिल जाए, ठीक है। अगर आप टारगेट करके चलोगे कि हैदराबाद ही मिलना चाहिए तो ऐसा पॉसिबल नहीं है, ठीक है। और देखिए जहाँ तक मेरा मानना है अड़तीस नंबर पे हैदराबाद मुश्किल मिले। मे बी अगर जब आपका एडमिशन हो जाएगा किसी दूसरे nsti में, उसके बाद आप ट्रांसफ़र के लिए अप्लाई करोगे तब हो सकता है आपको nsti हैदराबाद मिल जाए। यहाँ पर यह ये मैसेज देखे गुज्जर जीरो एट का, भाई मेरे thirty seven O B C electrician में, तो अच्छी बात है, हो जाएगा। यहाँ पर फिफ्टी एट इलेक्ट्रिकल पे कानपुर मिल जाएगा का? फिफ्टी एट पे कानपुर नहीं मिलेगा, ठीक है। और ट्रांसफ़र के बाद कोई संभावना बने तो मैं कह नहीं सकता, लेकिन फिफ्टी एट नंबर पे तो मिलेगा ही नहीं, क्योंकि कानपुर की जो मेरिट है वो थोड़ी हाई रहती है, ठीक है। ये अनिल कुशवाहा ने, ये भाई itot से nsti पे पर ट्रांसफ़र नहीं होता शायद, अगर आपको itot कॉलेज मिल गया फिर आप nsti में ट्रांसफ़र नहीं करा सकते। तो मैं बता दूं आपको कि आप itot में अगर आपका ट्रांसफ़र हो जाता है, मतलब itot में अगर आपका एडमिशन हो जाता है, आप ट्रांसफ़र के लिए अप्लाई कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। मैंने खुद गवर्नमेंट itot मुझको कर्नाटका मिला था और मैंने nsti चेन्नई ट्रांसफ़र किया था अपना, तो हो जाता है, इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं, बिल्कुल होता है itot से भी, ठीक है। सर मैं फिटर से हूँ, इकतालीस मार्क्स है, nsti चेन्नई मिल जाएगा क्या? आराम से मिल जाएगा आपको nsti चेन्नई, इकतालीस नंबर अगर अगर आपके फिटर में है आराम से मिल जाएगा। छत्तीस नंबर है nsti नोएडा nsti में फैशन टेक्नोलॉजी में एडमिशन हो सकता है क्या? देखो nsti नोएडा तो मैं कह नहीं सकता, क्योंकि nsti नोएडा की भी थोड़ी मेरिट हाई रहती है, लेकिन आपको दूसरा nsti मिल जाएगा। सर मेरे बेसिक कॉस्मेटोलॉजी चवालीस नंबर है, क्या nsti मिल जाएगा? ओबीसी है, फर्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट कर सकते हैं? जी बिल्कुल, फर्स्ट राउंड में आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं और आपका nsti आराम से मिल जाएगा। ये अल्टीमेट रेसर का है, सर मैंने सुना है कि nsti से cti करो तो उसको हर स्टेट में मानते हैं क्योंकि वो एनसीवीटी से अप्रूव्ड होता है, जबकि अगर itot से cti करो तो उसको सिर्फ अपने स्टेट में मानते हैं क्योंकि वो एससीवीटी से अप्रूव्ड होता है। क्या ये बात सही है सर? Please reply. तो मैं आपको बता दूं, अगर आप nsti या itot, किसी से भी CITS करते हो वो सब जगह मान्य है। जब आपका रिजल्ट आएगा यानी आपका वो सर्टिफिकेट आएगा वो इक्वली ही होगा, सेम होगा, उसमें डिफरेंस बस आपका उसमें nsti लिखा होगा, उसमें itot, बाकी कोई चेंज नहीं होगा, वो सब जगह इक्वल है, उसकी इक्वल मान्यता है, ठीक है। अब इसको देख लेते हैं। सर EWS से हूँ, 50 मार्क्स, फीटर लखनऊ से हूँ, तो कौन कौन से कॉलेज फिल करूँ जिससे लास्ट तक nsti मिले, आप बता दीजिए, कंफ्यूज हूँ। देखिए अगर आप लखनऊ से है तो मेरे हिसाब से itot लखनऊ में भी शायद फिटर है, तो उसको भी आप डालें क्योंकि वहाँ फीस कम है और अच्छा कॉलेज है वो भी। और बाकी आप चार कोई भी अपने हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। और सब मेरा मानना है सबसे पहले आप nsti चूज़ करना, उसके बाद दूसरे तीसरे नंबर पर itot लखनऊ को प्रेफरेंस देना और उसके बाद nsti चूज़ करना, बाकी हो जाएगा आपका आराम से, जहाँ तक उम्मीद है हो जाएगा EWS में। सर मैं इलेक्ट्रिशियन ट्रेड से हूँ, मेरा 55 नंबर है, काउंसलिंग में कौन कौन से कॉलेज चूज़ करूँ? देखिए कॉलेज चूज़ करने का ऐसा कंफर्म नहीं है कि आपको ये 5 ही कॉलेज चूज़ करने हैं। कॉलेज एक कॉलेज आप वो रख लो जो आपको पसंद है, आप जहाँ इच्छा रखते हैं कि मैं इस कॉलेज में मेरा एडमिशन हो जाए, अगर हो जाए तो अच्छी बात है, नहीं चार कॉलेज ऐसे चूज़ करिए जिससे आपका दूसरे कॉलेज में आए, उसके बाद आप ट्रांसफ़र करा के ए, मतलब जिसमें आप चाहते हैं उसमें आपका एडमिशन हो जाए, ठीक है, जिस कॉलेज में आप चाहते हैं। सर प्लीज़ रिप्लाई, सभी राउंड के लिए एक ही बार पेमेंट करना पड़ेगा या दोबारा करना पड़ता है? तो इसका रिप्लाई मैंने पहले कमेंट में ही कर दिया था। देखिए काउंसलिंग की फ़ीस सिर्फ एक बार जमा होगी, उसके बाद आप आगे की प्रोसेस में भी अगर आपका फर्स्ट काउंसलिंग में नहीं आता है तो आप जो आपने फ़ीस जमा की थी वो सेकंड में चलेगी, ठीक है, आपको दोबारा जमा कराने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है दोस्तों। तो ये आपके कुछ कमेंट आए थे, मैंने लिए, इस मेरे हिसाब से आपके लगभग सभी के जितने भी Doubt थे वो क्लियर करने की मैंने कोशिश की। फिर भी अगर आप के कुछ अगर Doubt छूट गए इसमें तो नीचे आप कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दे, अगर आप इस चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करना बन करना भी ना भूलें, ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।